हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि how to play fast bowling. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर प्लेयर fast bowling अच्छी नहीं खेल पाता। तो मैं इसमें आपको कुछ ऐसी टेक्निक बताऊंगा कि जिससे आप अपनी fast bowling अच्छी कर सकते हो और धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी। तो आप ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। सबसे पहले मैं बताता हूँ कि आप लोग गलती क्या करते हो। Fast bowling जब भी हमें खेलनी होती है तो आप लोग क्या करते हो, जब आप पैरों की मूवमेंट लेते हो तो आप उसमें लेट हो जाते हो। आप मुझे कमेंट में बताना कि आप लोग कभी-कभी स्पीड से बीट हो जाते हो या नहीं। ये उसी का कारण है, जब भी हम स्टांस में होते हैं और जब भी हम, अगर आपका बैक एंड अक्रॉस का आपका ट्रिगर मूवमेंट है, अगर आप बैक एंड अक्रॉस जा रहे हो तो आपकी बॉडी मूवमेंट में रहती है बॉल डिलीवर होने के बाद, जिस वजह से आप लोग स्पीड से बीट हो जाते हो। जब भी आपको fast bowling खेलनी है तो आपको क्या ध्यान रखना है, जब भी आप अपने बैक एंड अक्रॉस में जाओ तो बॉल डिलीवर होने से पहले आपकी बॉडी पूरी एक पोजीशन में हो जानी चाहिए, स्टिल हो जानी चाहिए, कोई मूवमेंट नहीं होनी चाहिए और जो आपका हेड है वो भी स्टिल रहना चाहिए। अगर आपका हेड भी हिलेगा तो आप fast bowling खेलने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत करोगे। और हमेशा आपको फ्रंट फुट पे खेलना है। पहली कोशिश आपकी होनी चाहिए कि आपको पूरा फ्रंट फुट पे खेलना है। दूसरा, बॉल आपको अपने पास आने देनी है। जितना पास आपके बॉडी के बॉल होगी आप उतना अच्छा कंट्रोल से कर पाओगे। तीसरा, आपकी ग्रिपिंग बहुत इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। टॉप हैंड आपका टाइट और बॉटम हैंड को आपको लूज पकड़ना है। बॉटम हैंड सिर्फ आपका गाइड करने के लिए होना चाहिए। चौथी चीज़, आपका पैर बिल्कुल बॉल तक जाना चाहिए और वहाँ से आप defence भी कर सकते हो, बॉल को ड्राइव भी कर सकते हो और कोई शॉट खेलना चाहते हो वो भी आप कर सकते हो। पांचवी चीज़, ऑफ स्टंप के बाहर अगर बॉल ज़्यादा ऑफ स्टंप के बाहर है तो उसे छोड़ना सीखो। जब भी आप अपनी fast bowling को इम्प्रूव खेलना इम्प्रूव कर पाओगे अगर आप बाहर की बॉल छोड़ना सीख जाओगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट, अपना defence. आपका defence जितना स्ट्रांग होगा आप fast bowling उतनी ही अच्छी खेल पाओगे। अब आप लोग इसकी प्रैक्टिस कैसे कर सकते हो? सबसे इम्पॉर्टेंट है, अगर आपके पास टेनिस रैकेट है तो आप इससे अब प्रैक्टिस कर सकते हो। टेनिस रैकेट से आप एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास की स्पीड आराम से खेल सकते हो। उसमें आपको क्या करना है, आपको टेनिस चाहिए, टेनिस की बॉल चाहिए और आपका पार्टनर सोलह यार्ड से आपको बॉल हिट करे जितनी ज़ोर से वो कर सकता है, क्योंकि सोलह यार्ड से जब वो टेनिस की बॉल आपकी तरफ हिट करेगा तो बॉल बहुत ही ज़्यादा स्पीड से आएगी। आराम से एक सौ तीस, पैंतीस, चालीस, वो उसकी एबिलिटी के ऊपर है कि वो कितनी तेज़ हिट कर सकता है। बस आपको शुरू में क्या करना है, बॉल को defence करना है, पैर निकाल के ड्राइव खेलना है। धीरे धीरे आप लोग इसकी प्रैक्टिस करोगे तो जो आपकी fast bowling खेलने की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी।
अब कुछ लोगों के पास टेनिस रैकेट नहीं होगा, वो क्या प्रैक्टिस करें, वो विकेट को गीला करके उस पर टेनिस बॉल से प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप सीमेंट को गीला करके टेनिस बॉल की प्रैक्टिस कर सकते हैं। वो भी आपका पार्टनर 16 यार्ड से या 14 यार्ड से बॉल थ्रो करे, आपको बिल्कुल ऊपर दे। सबसे ज़रूरी है पहले वो आपको ऊपर खिलाए, छोटी ना दे, क्योंकि पहला आपको फ्रंट फुट पे खेलना आना चाहिए, उसके बाद आप बैक फुट की प्रैक्टिस कर सकते हो। तो वो आपको टेनिस बॉल गीले विकेट पे थ्रो करे और आपको उससे प्रैक्टिस करनी है। मैं आपको गारंटी देता हूँ, अगर आप ये दोनों ड्रिल टेक्निक कर लोगे या ड्रिल कर लोगे तो आपकी जो Fast Bowling खेलने की प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे सॉल्व हो जाएगी और आप मैच में रन भी बनाने स्टार्ट कर दोगे। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। और आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, सेम अकाउंट है Shubham Cricket Academy. और मैंने भी टेनिस रैकेट से प्रैक्टिस करी थी, 140 खेली थी, उसकी वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वो भी देख सकते हो कि मैंने कैसे खेला था।